क्वेश्चन देखिए थर्टी फाइव नंबर कह रहा है एक नाव की चाल स्थिर पानी में पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा है। यह प्रवाह के अनुकूल तीस किलोमीटर जाकर वापस आने में कुल इतना घंटा लगता है, चार पूर्णांक एक बटा दो घंटा लगता है। तो धारा की चाल ज्ञात करनी है। तो माना धारा की धारा की चाल बराबर में x किलोमीटर प्रति घंटा, धारा की चाल x किलोमीटर प्रति घंटा। अच्छा, तो इसका मतलब यहाँ पे लिख सकते हैं धारा के अनुकूल, धारा के अनुकूल, धारा के अनुकूल नाव की चाल, नाव की चाल क्या हो जाएगा? तो नाव की चाल क्या होगा धारा के अनुकूल, तो यह जो धारा के अनु, जो शांत जल में नाव की चाल है उसमें जोड़ लेंगे धारा की चाल को, यानी कि 15 प्लस एक्स किलोमीटर प्रति घंटा। अच्छा, धारा के प्रतिकूल, धारा के प्रतिकूल नाव की चाल, नाव की चाल, नाव की चाल क्या हो जाएगा? तो 15 माइनस एक्स घटा लेंगे ना, जो स्थिर जल में चाल है उसमें से एक्स को घटा लेंगे, मतलब धारा की चाल को घटा लेंगे। चलिए अब यहाँ पे समय बराबर आपको फॉर्मूला तो पता ही है, दूरी और बटा में चाल। प्रश्न से कितना किलोमीटर जा रहा है, तो 30 किलोमीटर जा रहा है धारा के अनुकूल, ठीक है, तो दूरी बटा में चाल, यह समय आ गया, और 30 किलोमीटर जा रहा है और आ भी रहा है, तो धारा के प्रतिकूल ना, यानी कि 15 माइनस एक्स और बराबर चार पूर्णांक एक बटा दो घंटा टोटल लग रहा है। चलिए यहाँ पे एलसीएम ले लिया जाए, तो 15 प्लस एक्स और गुना में 15 माइनस एक्स बराबर में जो है वो तो रख ही दो, चार गुना आठ एक नौ हो जाएगा, नौ बट्टा दो। यहाँ सॉल्व करो, इसमें से भाग करोगे, यह जाके ऊपर गुना करेगा, तीस गुना में पंद्रह माइनस एक्स, इसमें से भाग करेंगे यह कट जाएगा, यह जाके ऊपर गुना करेगा, तीस गुना में पंद्रह प्लस एक्स, तो इसमें गुना करोगे तो चार सौ पचास माइनस का तीस एक्स, चार सौ पचास प्लस का तीस एक्स, यहाँ देखो एक बार प्लस में एक बार माइनस में, तो A square minus B square हो जाएगा ना, बराबर में नौ बट्टा दो, तो यह यह कट जाएगा, यह दोनों प्लस का है तो जोड़ देंगे ना, चलिए तो जोड़ देंगे यहाँ पे तो कितना आ जाएगा नौ सौ और बटा में दो सौ पच्चीस माइनस का एक्स स्क्वायर बराबर में नौ बट्टा दो, तो इसको काट दे क्या, ऊपर ऊपर ही काट सकते हैं। चलिए तो यहाँ पे कट जाएगा आपका सौ बार में और यह एक बार में, क्रॉस मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो यहाँ से हो जाएगा दो दो सौ पच्चीस माइनस एक्स स्क्वायर बराबर में दो सौ, ये जाके उधर माइनस का हो जाएगा ना। चलिए तो माइनस का एक्स स्क्वायर बराबर में दो सौ में से घटा देंगे दो सौ पच्चीस को, तो माइनस का एक्स स्क्वायर बराबर माइनस का पच्चीस, माइनस माइनस काट दो, स्क्वायर जाएगा रूट में, प्लस माइनस दोनों इसके साथ लग जाएगा, एक्स बराबर प्लस माइनस पाँच, पच्चीस का रूट पाँच ही ना होगा जी, चूंकि चाल जो है, चाल धनात्मक होता है, धनात्मक होता है, इसलिए हम लोग इसमें प्लस वाला ही लेंगे, x बराबर पांच ले लेंगे, प्लस का, माइनस वाला भूल जाएंगे। अतः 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 धारा की चाल, धारा की चाल क्या आ जाएगा, पांच किलोमीटर प्रति घंटा। तो ये आपका एक्सरसाइज कंप्लीट हो गया, ठीक है। तो एक्सरसाइज का हमने सारा क्वेश्चन देख लिया, बहुत ही अच्छे तरीके से आपको समझ में भी आया होगा, कोई दिक्कत भी नहीं होगी। और इससे रिलेटेड वीडियो देखने के लिए आप सीधे डिस्क्रिप्शन में जाना, पूरे बुक का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है, ठीक है। इसके अलावा एनसीईआरटी का भी है, भारती भवन और केसी सिन्हा का भी सॉल्यूशन डिस्क्रिप्शन में है। और मेरे दूसरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेंगे, एक है path finder classes Chhapra, path finder classes Chhapra, इसको सब्सक्राइब करोगे ना तो यहाँ पे आपको भारती भवन के साइंस भी है, सोशल साइंस, इंग्लिश, यहाँ पे बहुत सारे चीज लेंगे, तो इसे भी सब्सक्राइब कर लेंगे। और एक और मेरा चैनल है रविकांत सर, एक्चुअल में ये रविकांत सर वाला जो चैनल है इस पे जो सीबीएसई के स्टूडेंट है उनके लिए है। और तीसरा तो आप लोग देख ही रहे हैं भारती भवन रविकांत सर, तो तीनों को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो को लाइक शेयर करेंगे, कमेंट करके जरूर बताएंगे कि हमारे वीडियोज आपको कैसे लगते हैं, और शेयर करना तो भूलना ही नहीं, लाइक तो जरूर कर देना। Thanks for watching the video.